आज सुप्रिम कौर्ट ने एक ऐसे महत्वकून मामले पर फैसला सुनाया है जिसके पीछे सैंकडो वर्षों का एक दिर्ग कालिन इतिहास है पूरे देश की ये इच्छा थी कि इस मामले की अदालत में हर रोज सुनवाई हो जो हुई और आज निलने आ चुका है दसकों तक चली न्याए प्रक्रिया और उस पूरी प्रक्रिया का अब समापन हुआ है साथियों पूरी दुनिया ये तो मानती ही है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांत्रिक देश है आज दुनिया ने ये भी जान लिया है कि भारत का लोगतांत्र कितना जीवन्त है और कितना मजबूत है फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाई ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है वो भारत की पुरातन संस्कृति परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिब्वित करता है बाई और भेनों भारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीतता में एकता विवीतता में एकता आज यह मंत्र अपनी पुरुनता के साथ खिला हुआ नजर आता है गर्व होता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीतता में एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के अइतियासिक देन का आज की घटना का जरूर उलेक करेगा और ये घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं इतियास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे हैं साथियों भारत की नयाय पालिका के इतियास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याय की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रीम कौट ने सब को सुना बहुत धैरियस ने सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मति से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुलजाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिय सरल नहीं है सुप्रीम कौट ने इस फैसले के पीछे द्रड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्याया लए और हमारी न्याई प्रणाली आज विशेश रुपसे अभिनंदन के अधिकारी हैं साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारिक थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुठ होकर नया संकल्प लिया था आज नव नवंबर को करतारपुर साहिप करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारीक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जुडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दीन है नए भारत में भाय कटूता नकारात्मकता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सर्वच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाइरे में ही आता है कानून के दाइरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैर ये बना कर रखना ही सर्वोचीत है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याईक प्रणाली यह हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे यह भावत महत्वपून है साथियों सर्वोच अदालत का यह फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर करके आया है इस विवात का भलेई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें यह संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्माण में जुटेगी आये एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्माण करते हैं हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं छुट रहा हमें सबको साथ लेकर सबका विकास करते हुए सबका विश्वास हासिल करते हुए आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है साथियों राम मंदिर के निर्माण का फैसला सुप्रिम कोट ने दे दिया है अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्माण की जबाबदारी और बढ़ गई है इसके साथ ही एक नागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याईक प्रक्रिया का पानन करना नियम काईदों का सम्मान करना ये दाईत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है अब समाज के नाते हर भारतिय को अपने कर्तव्य अपने दाईत्व को प्रात्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश के लिए बहुत अनिवार्य है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एकता हमारी शांत्य हमारा सद्भाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्वपून है हमें भविश की और देखना है भविश के भारत के लिए काम करते रहना है भारत के सामने चुनोतियां और भी हैं लक्ष और भी हैं मंजीलें और भी हैं हर भारतिय साथ मिलकर साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा मंजीलों तक पहुँचेगा मैं फिर एक बार आज नव नौंबर के इस महत्वपून दीन को याद करते हुए आगे बढ़ने का संकल्प लेते हुए आप सबको आने वाले त्योहारों की कल इत का बड़ा पवित्र त्योहार है उसके लिए भी बहुत बहुत छुप कामनाई देता हूँ धन्यवाद